नमस्कार, क्या आपका भी किड्नी स्टोन का ओपरेशन हुआ है? और आप भी ये सोच रहे हैं कि डीजे स्टेंट कैसे निकलेगा? इसको निकलवाते हुए कितना दर्ध होगा और इसको निकलवाने में कितना समय लगता है? तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो के अंत त होता है, जिसको हम किड्नी स्टोन की सरजरी के बाद यूजली डालते हैं. इसके काफी सारे बेनेफिट्स होते हैं, जैसे कि ब्लड क्लॉक्स को इकठा नहीं होने देता है, पसको नहीं बनने देता है, किड्नी की ड्रेनेज को ब्लॉक नहीं होने देता है, कोई अगर स्ट पेशाब के रास्ते से डाल कर पेशाब की थैली तक ले कर जाते हैं और फिर डीजे स्टेंट को रिमूव कर देते हैं। अब इसको हम टोटल पेइनलेस बना सकते हैं, तो उसके लिए दो चीजें होती हैं। एक तो हम इसमें लोकल लाइडोकेन जली का इस्तिमाल करते हैं। इसमें पेशाब के रास्ते से एक जेली डालते हैं। वो जेली वाटर बेस्ट होती है, वो पूरे पेशाब के रास्ते को कवर कर लेती है, जिसे पेशाब का रास्ता पूरा सुन्न हो जाता है। इसको डालने के 4-5 मिनट तक हम वेट करते हैं, फिर 4-5 मिनट बाद जब ये पूरी सुन्न हो जाती है, तब हम अपनी दूरबीन को लेकर जाते हैं और इस स्टेंट को रिमूव कर देते हैं। दीजे स्टेंट को रिमूव करने में कुल मिलाके 30 सेकंड से लेकर 1 मिनट तक का समय लगता है। तो जब हम जेली का इस्तिमाल करते हैं, तो पेशन्स को पेइन नहीं होता है, बट उनको ऐसा महसूस होता है कि उनके साथ कुछ हो रहा है। तो ये एक तरीका है। अब कई पे इस्तिमाल भी करते हैं। उसमें जेली डालने के साथ साथ, जो हाथ का कैनियूला रहता है, उसमें थोड़ा सा नेंद का इंजेक्शन देते हैं, नेंद की दवाई देते हैं, जिससे पेशन्ट 2 या 3 मिनट के लिए सो जाते हैं। सोने के बाद उनको जो वो सिंसेशन है कि और आप एक बहतर इलाज चाहते हैं, तो नीचे दिये गए नंबर पर हमारे साथ अपनी रिपोर्ट शेयर करें। ऐसी ही और किड्नी स्टोन की जानकारी पूर्ण वीडियो के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आप हमको इंस्टाग्राम प झाल